क्वेश्चन 32 है, to fill a swimming pool two pipes are used. If the pipe of larger diameter used for 4 hours and the pipe of smaller diameter for 9 hours, only half of the pool can be filled. तो देखिए एक swimming pool है जिसको भरने के लिए दो पाइप यूज किए जाते हैं। एक पाइप जो कि बड़ा है वो 4 घंटे चलता है और दूसरा पाइप जो कि स्मॉलर डायमीटर का है वो 9 घंटे चलता है। लेकिन इसके बाद भी पूल का केवल हाफ जो है ना वो फिल होता है। Find how long it would take for each pipe to fill the pool separately. If the pipe of smaller diameter takes 10 hours more than the pipe of larger diameter to fill the pool. तो इसमें Find आउट करना है कि हर पाइप जो है ना पूल को अगर अलग-अलग भरे तो कितना टाइम में वो भरेगा। और इसमें एक चीज़ दिया हुआ है, जो स्मॉलर डायमीटर वाला पाइप है ना वो 10 घंटे ज़्यादा टाइम लेता है लार्जर डायमीटर वाले पाइप के कंपेरिजन में पूल को भरने के लिए। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। Let the larger diameter pipe can fill the pool in x hours. Therefore, the smaller diameter pipe can fill in x plus 10 hours, है ना। तो ये जो लार्जर डायमीटर x hours में भर रहा है इसको मान ले रहे हैं। तो मालूम है हमको कि स्मॉलर डायमीटर 10 घंटे ज़्यादा लेता है, तो x plus 10 hours में ये फिल करेगा। तो देखिए इसमें क्या करते हैं, मान लीजिए x hours में पूल को भर रहा है तो जो लार्जर डायमीटर पाइप है वो एक घंटे में कितने पार्ट को पूल के फिल करेगा, है ना। इस टाइप के क्वेश्चन में हमको इसको ध्यान रखना है। ये फिल करेगा वन अपान एक्स पार्ट को, और इसमें क्वेश्चन में बोलता है कि ये 4 घंटे चलता है तो इन 4 आवर्स, तो 4 आवर्स में ये फिल करेगा 4 बाई एक्स पार्ट को, ठीक है। इस चीज़ को समझना जरूरी है। उसके बाद देखिए सेकेंड में जो स्मॉलर डायमीटर पाइप है वो एक घंटे में in 1 hour 1 upon x plus 10 part को फिल करेगा पूल का, और ये चल रहा है 9 आवर्स, तो इन 9 आवर्स ये फुल करेगा 9 अपान एक्स प्लस 10 पार्ट को, ठीक है। अब देखिए ये दोनों जब चलते हैं तो पूल जो है ना आधा भरता है। तो अगले कंडीशन में ये हो जाएगा 4 upon x plus 9 upon x plus 10 equal to one by two, है ना। ये वाला जो है ना सबसे इम्पोर्टेंट है इस टाइप के क्वेश्चन में। अगर ये आपने सही बना लिया तो इसके आगे केवल आपको फिर सॉल्व करना है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे 4 के साथ एक्स प्लस 10 का और 9 के साथ एक्स का, क्योंकि इनके में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो एलसीएम जो है ना इन दोनों का प्रोडक्ट होगा। तो ये हो जाएगा four x plus forty plus nine x divided by x into x plus ten.
equal to one by two, ठीक है। अब देखिए इनको ऐड करेंगे तो thirteen x plus forty divided by x square plus ten x equal to one by two. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा twenty six x plus forty two जा eighty equal to x square plus ten x, ठीक है। अब इसको ट्रांसफ़र करेंगे तो x square plus ten x minus twenty six x minus eighty equal to zero, तो हो जाएगा x square minus sixteen x minus eighty equal to zero. अब कई बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको हम लोग स्प्लिट कैसे करें माइनस सिक्सटीन को, क्योंकि माइनस सिक्सटीन को ऐसा स्प्लिट करना है कि सम करें तो माइनस एट्टी आए और माइनस सिक्सटीन आए सॉरी, और प्रोडक्ट करें तो माइनस एट्टी आए, ठीक है। तो इसको एक तरीका है मैं बता रहा हूँ, देखिए इसको एट्टी को आप क्या कीजिए फैक्टराइज कर लीजिए, तो ये हो जाएगा इस टाइप से, है ना, ये इसका पूरा फैक्टराइजेशन हो गया। अब यहाँ पे देखिए फाइव टू जा टेन और टेन टू जा ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी आ गया, और टू टू जा फोर, और ट्वेंटी माइनस फोर करने पे कितना आ रहा है यहाँ पे सिक्सटीन, लेकिन यहाँ पे हम लोग माइनस ट्वेंटी लेंगे और प्लस फोर लेंगे क्योंकि अपने को नेगेटिव सिक्सटीन चाहिए। तो इस प्रकार से हम बहुत ईजी वे में अगर प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो स्प्लिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे x square minus twenty x plus four x minus eighty equal to zero. फिर ये कॉमन लेंगे तो x, x minus twenty plus four x minus twenty equal to zero. अब इन दोनों से कॉमन लेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस ट्वेंटी और x plus four equal to zero. अब देखिए दो नंबर का प्रोडक्ट अगर जीरो होता है ना तो कोई ना कोई एक नंबर जीरो होगा, या तो एक्स माइनस ट्वेंटी जीरो होगा तो इसको ऐसा लिखते हैं, या x plus four equal to zero होगा तो इसको ऐसा लिखते हैं। अब इसको ट्रांसफर करेंगे तो एक्स इक्वल टू ट्वेंटी आ जाएगा और x equal to minus four आ जाएगा। तो देखिए एक्स का वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकता, तो ये वाला वैल्यू तो पॉसिबल नहीं है। अब यहाँ पे एक्स का वैल्यू ट्वेंटी आ गया, मतलब क्या हुआ कि जो लार्जर डायमीटर है वाला पाइप है वो ट्वेंटी आवर्स में पुल को भर रहा है, और स्मॉलर डायमीटर वाला पाइप जो है ना वो कितने में भरेगा, एक्स प्लस टेन में, तो ये थर्टी में भर लेगा। इसको लिख लेंगे आंसर में। तो लिख लिए हम लोग कि larger diameter pipe can fill the pool in twenty hours and smaller diameter pipe can fill the pool in thirty hours, है ना। तो ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, तो अगर आप ऐसे ही पूरा सही बनाएंगे तो आपको फाइव मार्क्स मिल जाएगा।